Hello everyone, welcome back to Saksham family. और देखिए आज uksssc ने एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किया है। आप दिनांक इसमें देख सकते हैं सात एक दो हज़ार इक्कीस, और ये है आपके लिखित परीक्षा के बाद अभ्यर्थियों के अभिलेख विकल्प चयन एवं पद आवंटन की नीति के संबंध में। तो बहुत सिंपल सी बात है, यहाँ पे अभी आयोग ने क्या किया है, आपके लिए एक नीति तैयार की है। नीति मतलब कुछ रूल और रेगुलेशन कुछ बना दिए हैं कि कैसे जो है अब आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं। जो पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते थे आज तक जो होते थे उनमें, और जब अब जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाले हैं उनमें अब कुछ चेंजेस होंगे। अब चेंजेस बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, वो आप लोगों के लिए ही सहूलियत होने वाली है। आप लोगों के लिए उसमें बिल्कुल टाइम बचेगा, खास करके उन अभ्यर्थियों का जो वेटिंग लिस्ट के लिए बहुत समय ले, बहुत मतलब वेट करते हैं और बहुत परेशान हो जाते हैं, तो उन लोगों के लिए तो बहुत बेहतर रहेगा ये, जो लोग मैरिट में थोड़ा पीछे हो जाते हैं। ठीक है, तो विशेष तौर पे उसी लिए ये सारी नीतियाँ आयोग ने बनाई हैं। तो कहाँ से ये नीति बनाई गई है, तो आप देखेंगे यहाँ पे कि विशेष अपील संख्या 721 उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग बनाम राकेश सिंह परोडिया व अन्य एवं विशेष अपील संख्या सात सौ बाईस दो हज़ार उन्नीस उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग बनाम दलबीर सिंह दानू व अन्य मामले में तथा यह सिद्धांत प्रतिपादित किया गया है कि आवेदन की विकल्प चयन न होने के कारण मेरिट के आधार पर चयन के अवसर को समाप्त नहीं किया जा सकता एवं मेरिट ही चयन का मुख्य आधार है। इसके साथ ही आवेदन पत्रों में ये में ही विकल्प लेने से अभ्यर्थियों द्वारा कई प्रकार की त्रुटियां हो जाती हैं, जिससे बाद में विकल्प लेने विकल्प की प्राथमिकता देने में कठिनाई व जटिलता होती है। यह भी महत्वपूर्ण है कि लिखित परीक्षा में चयन के उपरांत जो अभ्यर्थी संबंधित पद के लिए चयन के इच्छुक नहीं हैं, उनके स्थान पर मेरिट में प्रतीक्षारत अभ्यर्थियों को शीघ्र स्थान मिल सके व उनके स्थान भी न्यायपूर्ण कार्रवाई हो। इसके लिए आयोग ने क्या किया है, एक नीति गठित की है। मतलब इस बिहाफ पे इन्होंने नीति बनाई है आयोग ने, और ये बहुत अच्छी बात है कि इन्होंने ये नीति बनाई है और इसमें बहुत सारा फ़ायदा होने वाला है। ठीक है, अब मैं सौ बातों की आपको एक बात बता देता हूँ, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी आपको। आपको डायरेक्टली जाना है आयोग की वेबसाइट पे और आयोग की वेबसाइट पे जाके इसे संवाद को पढ़ना और आप इसको डिटेलिंग से आराम से बैठ के पढ़ सकते हैं। मैं आपको सौ बातों की एक बात बता देता हूँ कि इसके अंदर लिखा हुआ क्या है। तो इसके अंदर बेसिकली ये है कि आज तक जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता था वो ऐसे होता था कि आपका जैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, जैसे अभी जिन अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ है, जिनको 20 या 19 को जिनका सिलेक्शन है, अब मेरिट बेस पे सिलेक्शन है। जैसे टॉप 60 बच्चों का पहले है, उसके बाद 60 के बाद टॉप 60 मतलब 60 का पहले होगा, 60 से लेकर 120 का, उसके बाद इस टाइप से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। अब उसमें पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, आपके देखे जाते हैं कि जो आपने डॉक्यूमेंट लगाए हैं, आपका चाहे वो आ, आपका चाहे वो इलेवन ट्वेल्थ हो या फिर ग्रेजुएशन की मार्कशीट हो, या फिर उसमें हो सकता है आपके जैसे कोटे वाले कुछ आपके सर्टिफिकेट होते हैं, ठीक है, S C, O B C, E W S वाले ये जो सर्टिफिकेट होते हैं, ये सारे के सारी चीज़ें आपके चेक होती है। उसके बाद क्या होता है, आपका काउंसलिंग के लिए आपको बुलाया जाता है, जहाँ पे आपको क्या करना होता है, आपको अपनी प्रेफरेंस देनी होती है कि मुझे जो है इस वाली पोस्ट में चाहिए या इस वाली जगह में मेरे को अपनी जॉब चाहिए। पहले ये सारी चीज़ें होती थी, मतलब ऐसे आपका होता था, ठीक है। लेकिन अब क्या होगा, अब आपका, अब आपकी केवल एक सिंगल प्रक्रिया होगी। सिंगल प्रक्रिया मतलब जिस दिन अब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जैसे जिन लोगों का 20 को होना है या 19 को होना है, 21 को होना है, अब उसी दिन आपको क्या होगा कि आपको आपकी चॉइस पूछी जाएगी। आपको पूछ लिया जाएगा कि आपको कौन सा डिपार्टमेंट चाहिए, आपको कौन सा डिपार्टमेंट चाहिए और कहाँ पे चाहिए। मतलब आपको डिस्ट्रिक्ट आपको बता बता देना है वहाँ पे कि मुझे देहरादून चाहिए या फिर मेरे को कोई कुमाऊँ रीजन से होता हो सकता है, कोई आपके गढ़वाल रीजन से हो सकता है, तो एनीथिंग एल्स कि आपको कहीं भी चाहिए तो आप वहाँ पे जाके अपना बता सकते हैं, ठीक है। तो अब ये आपको उसी दिन बताना पड़ेगा। अब आपको ऐसे नहीं होगा कि आपको अलग-अलग प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा। प्रक्रिया मतलब जैसे अब देखिए कि जैसे जहाँ पे बहुत सारी पोस्टें होती हैं, जैसे अभी देखिए अभी जो बहुत ज़्यादा पोस्टें आई वो होती है, पोस्टें जो हैं अभी, उसके लिए आपका एक सिंगल पेपर होगा। अब जो वो सिंगल पेपर होगा आपका, तो उसके लिए बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो जिन अभ्यर्थियों का मेरिट में अच्छे मार्क्स जिनके होते हैं वो तो हर एक पोस्ट के लिए एलिजिबल होते हैं। अब वो हर एक पोस्ट के लिए एलिजिबल होते हैं तो वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उनका हर एक पोस्ट के लिए होता है फिर, ठीक है। अब अलग-अलग पोस्ट के लिए होता है तो अब कोई जाता है कोई नहीं जाता है, इस चक्कर में जो वेटिंग वाले होते हैं उनका भी नंबर नहीं आ पाता है, ठीक है। तो अब ये जो अलग-अलग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है अलग-अलग विभागों में, तो ये इसको ख़त्म कर दिया गया। अब ये अलग-अलग नहीं होगा, ये एक ही दिन होगा, जिस दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसी दिन आपको आपकी चॉइस भी पूछ ली जाएगी कि आपको किस डिपार्टमेंट को ज्वाइन करना है। अब ऐसे नहीं कि आपको जैसे लेट सपोज कोई दूसरा डिपार्टमेंट है तो उसके लिए आपको अलग से जाना पड़ेगा, नहीं, अब आपको जिस दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपको उसी दिन जाना पड़ेगा, उसी दिन आपको चॉइस देनी पड़ेगी और घर से डिसाइड करके जाना पड़ेगा आपको। घर से मतलब कि आपको मेंटली, मेंटली स्ट्रांग रहना है आपको कि हाँ मेरे को ये डिपार्टमेंट ज्वाइन करना है तो बस हो गया तो हो गया। ऐसे नहीं कि आप वहाँ पे जाके सोच रहे हैं, वहाँ पे जाके पूछ रहे हैं कि मैं कौन सा डिपार्टमेंट ज्वाइन करूँ, ऐसा नहीं होगा। आपको खुद क्या करना पड़ेगा, आपको घर से सोच के जाना है कि मुझे कौन सा डिपार्टमेंट चाहिए और मुझे कहाँ पे ज्वाइन करना है, बस हो गया। उसी दिन आपका जो है फाइनल लिस्ट आपकी लग के आ जाएगी और इससे उन अभ्यर्थियों का भी टाइम बचेगा जो वेटिंग के लिए वेट कर रहे होते हैं। नहीं तो ऐसे में क्या होता है आपका कि आपके जैसे कोई, जैसे आपने दो दो डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लिए या दो डिपार्टमेंट में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के चले गए, अब आपने एक डिपार्टमेंट में नहीं गए, ठीक है, आप क्योंकि जॉब तो आप एक ही जगह करोगे, दूसरी जगह तो करोगे नहीं। अब आप एक ही डिपार्टमेंट में जा रहे हो तो वहाँ डिपार्टमेंट से फिर घरों में चिट्ठियाँ आती रहती हैं कि भैया ज्वाइन करने आ जाओ, कि आप क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, तो ऐसे में बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है। और वो गवर्नमेंट जॉब होती है तो एकदम से ऐसा भी नहीं है कि आपको बिल्कुल छोड़ दिया जाए, ठीक है, नोटिस घर में पहुँचाए जाते हैं तो फिर नोटिस के बिहाफ पे फिर आपको क्या करना होता है, जवाब देना होता है। तो ऐसे में बहुत लंबी चौड़ी वो प्रक्रिया हो जाती है और इससे जो वेटिंग में जो वेट कर रहे होते हैं फिर उनके नंबर भी वहाँ पर नहीं आ पाते हैं।
तो इसलिए इन्होंने सिंपली ये कर दिया है कि अब आप एक ही दिन क्या करोगे, अपनी चॉइस बता दोगे पहले ही कि मुझे इस वाली पोस्ट पे जाना है, मुझे यहाँ पे ज्वाइन करना है, और फिर आप डायरेक्टली एक लिस्ट लगेगी लास्ट में और उस लिस्ट में आपका नंबर आ जाएगा, बस दैट्स इट. अब आपका अलग अलग कुछ भी नहीं होने वाला और नहीं होने वाला, ठीक है। साथ साथ में होता क्या था पहले कि अब किसी के पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, किसी का डॉक्यूमेंट जैसे अब आप हो सकता है कि किसी के पास ट्रिपल सी जैसे नहीं है, अब जिस दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, अब फॉर्म तो सभी ने फिल कर दिया, अब ट्रिपल सी जिसके पास नहीं है तो फिर वहाँ पे भी लेट हो जाती है, ठीक है। हो सकता है किसी की डॉक्यूमेंट फर्जी हो गया, या फिर हो सकता है किसी के पास सर्टिफिकेट जो है ही नहीं, आपने वो सर्टिफिकेट ज़बरदस्ती ऐड करके वहाँ पे फिर वो प्रक्रिया लास्ट में लेट हो जाती है। तो इन सभी प्रक्रियाओं से बचने के लिए ये बहुत अच्छी बात कर दी आयोग ने कि जिस दिन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, काउंसलिंग भी आपकी उसी दिन हो जाएगी, मतलब आप, आपको अलग अलग करने की ज़रूरत नहीं है। उसी दिन आपको ये बता दिया जाएगा या आपसे पूछ लिया जाएगा कि आपको कौन सी पोस्ट चाहिए और कहाँ पे आपको ज्वाइन करना है। और वो मेरिट बेस पे होता है, जिसके अच्छे मार्क्स हैं वो, जिसके अच्छे मार्क्स हैं आप उसको प्रेफरेंस मिलेगी कि बताइए आपको कौन सी जगह जाना है, आपको कौन सी पोस्ट लेनी है, दैट्स इट. तो इससे क्या होगा कि आपके जो पीछे वाले जो अभ्यर्थी होते हैं, वेटिंग लिस्ट वाले होते हैं, उनको फिर ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और फिर ये आयोग को बार बार ये नोटिस नहीं भेजने पड़ेंगे, फ़ोन नहीं करना पड़ेगा कि भैया आ जाओ अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कराओ, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को की प्रक्रियाओं से बचने के लिए आयोग ने ये सारी चीज़ें कर दी हैं। तो मैंने आपको डिटेलिंग में ये सारी चीज़ें बता दी हैं जो इसके अंदर लिखी गई हैं। बाकी आप लोग सिंपली आयोग की वेबसाइट पे जाइए, इस जो नोटिस है इसे आप डाउनलोड कीजिए और इसे आराम से पढ़िए। और मैं आप लोगों को बता दूं, जिनका ट्वेंटी को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, आप दिमाग में क्लियर करके जाइए, जिसका डेटा एंट्री ऑपरेटर कनिष्ठ सहायक जिनका दोनों में है, आपको कौन सी जॉब चाहिए आपको वो डिसाइड करना है। और साथ ही साथ जो आने वाले एग्जाम हैं, आपके जितने भी आने वाले एग्जाम होने वाले हैं, उसमें भी आपको जब सिलेक्शन होगा तब की बात तो तभी होगी, लेकिन उसमें भी आपको सिंपली यही करना है कि आपको पहले ही सोचना है कि मेरे को कौन सी पोस्ट ज्वाइन करनी है जिनके मार्क्स अच्छे होते हैं, ठीक है। बाकी इसमें उन लोगों का सबसे अच्छा फ़ायदा है जो मेरिट लिस्ट का वेट कर रहे होते हैं, क्योंकि मेरिट बहुत लंबी लग जाती है, किसी का डॉक्यूमेंट नहीं होता है, बहुत सारी चीज़ें इसके अंतर्गत हो जाती हैं, ठीक है। तो आप चाहो तो आप इसे संवाद को डाउनलोड कर सकते हैं और इसे पढ़ सकते हैं। अगर कोई पॉइंट समझ में ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, सो that कि मैं आपका उसे रिप्लाई कर सकूँ। तो इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks to all.